हेलो नमस्कार डियर स्टुडेंट विल्कम टू सक्सिज केरियर आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं यूपी आयटी की सेकेंड मेरिक लिस्ट बिजारी कर चुक हूए और फॉर्स्ट फ्लोट के लिए जिसने लगाया था उनका भी रिजल्ट आ गया है इन सभी result को कैसे चेक करेंगे और जिनका ITI Second Merit List में नाम आया हूँ उनको admission के लिए कौन-कौन से document लेकर जाने चाहिए ये सभी हम वीडियो में बात करने वाले है चलिए वीडियो को start करने से पहले एक छोटी सी request है यदि चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर दिजगा कि आने वाले सभी notification आप तक पहुंचती रहे हैं देखिए आपको result और float list चेक करने के लिए आपको क्यारना क्या होगा आप यहाँ पे सीवीटी सर्च करेंगे सीवीटी ठीक है सीवीटी की आफिसेल वेबसाइट पर आप चले जाएंगे सीवीटी यह है सीवीटी डॉटी अब यहाँ पर आप आएंगे ना तो एक pop-up मेसेज आएगा कुछ इस परकार देखिए अब भी इसको जब ओपन हो जाएगा यह लिं पर उच्छी करण का परड़ाम यानि कि जिसने फ्लोट किया था उनके लिए यह ठीक है अब जिनका फ्लोट होगा वह यहां से फ्लोट पर क्लिक करके वह क्या करेगा अपना यहां पर रेजिस्ट्रेशन नंबर और डेटा बर्थ डालेंगे और उसके बाद सम्मिट आपको करना क्या होगा कि यहां पर अपना रेजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा चलिए मैं रेजिस्ट्रेशन नंबर और डेटा बर्थ डालके सर्च कर रहा हूं तो यहां डेटा बर्थ डालने के बाद आपको सम्मिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए प्लीज इंटर करेक्ट रेजिस्ट्रेशन नंबर बोल ला है तो मैंने इसको फिर से करेक्ट कर दिया गलत हो गई थी रेजिस्ट्रेशन नंबर में अब फाइनली मैं फिर से सब्मिट करूँगा तो देखिए सब्मिट करते ही यहाँ पर अगर कालेज नहीं मिला होगा तो यहाँ प इलाट होगा वो दिखाई देगा कौन से मिला हुआ है कौन सा ट्रेड मिला हुआ है जैसे यहां कंप्यूटर अपरेटर प्रोग्रामी असिस्टेंट दिखाई देगा ठीक है उसके बाद प्रवेश की अन्तिम्तिति आप लोग पता ही है कि चार तारीक तक जाकर अपना एड चेंज कर लें तो आप चेंज कर पाएंगे यहां पे टिकर करके आप यहां पर कर दीजीए गा तो जिससे क्या अगला तिरितितींओ जब आएगा अपका आजाएगा तो यह करना था डाकुमेंट क्या ले जाने है तो आपको कि चार यानिकि आपको 4 सेप्टेंबर 2012 यानि को और उसका फोटोकापी ले जाएगा जैसे की हाई स्कूल का अंग पत्र और सनद सनद बोलते हैं देखिए अंग पत्र होगे मार्क शीट और सनद हो जाएगा आपका वो जो जो नाम आपका डेटा बर्थ फादर ने मदर ने लिखा रहेता है वो ठीक है और नए वालों पर या आप राज अस्तर के खिलाड़ी है तो उसका सर्टिफिकेट होगा तो उसका भी छाय परति और लेकर जाना है उसके बाद तेकि आपको तीन सो रुपे कासन मनी और चालीस रुपे पर तिमा की दर से यह गोवर्मेंट टिया की फीस है छे महीने की फीस जमा करना होगा चैनित प्रमाण पत्र यानिकी जो कालेटर आएगा वो लेकर जाना है और अनलाइन साम भर ते उसका ले जाएगा और तीन पासपोर्ट साइज फोटो लेकर आप चार-णो दोहजर बाई से पहले-पहले जाकर अपनी एड़िशन करा लीजिए इसमें आपको जाना है इसम करा लेंगे ठीक है और मैं आप लोग को बताएं जिनका अभी कालेज नहीं मिल पाए तो तिरतिय चरण के लिए वेट करें यहां पर देखिए मैं आप लोग को बता दूँ और जिन अब भी क्या बोला है कि फ्लोट किया थो यहां से चेक करिएगा उनको भी जाना पड़ेगा अगर कालेज फ्लोट हो गया तो जहां कालेज चला गया है वहां जाकर भी डाकुमेंट वेरिफिकेशन और एडमिसन लेना पड़ेगा ठीक ऐसे कैंड़ेट को तो आप लोग अप सकते हैं आज कली वीडियो में इतना ही थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो गैट मिलेंगे नेक्स्ट अबडेट में तो तक लिए बाए